इस्राइल पर अगले 48 घंटे में मिसाइल अटैक हो सकता है यमन के हूती विद्रोहियों ने रविवार की सुबह इसका टेस्ट किया जिसके बाद कहा जा रहा है अगला एक हफता इस्राइल के लिए बहुत मुश्किल भरा होने वाला है दरसल टेस्ट के दौरान यमन के हूती विद्रोहियों को ये पता चल गया कि इस्रेल का मिसाइल डिफेंस सिस्टम उनकी मिसाइल को ट्रैक कर पाने में फेल रहा है मिसाइल लॉंच होती है और बढ़ जाती है इस्राइल की तरब और फिर इस्राइल से आए वीडियो देखिए इन तस्वीरों में इस्राइल का खौफ है इस्राइल डरा हुआ है ये साइरन की आवाज नहीं लग रहा है कि इस्राइल में जैसे कोई चिलना रहा हो बचाओ बचाओ तोकि इस्राइल पर हुआ है एक ऐसा हमला जिसने इस्राइल की तमाम सुरक्षा की गारंटी को फेल्ड साबित कर दिया है इस्राइल की फॉलादी दिवार में क्रैक आ चुके हैं इस्राइल की मिसाइल रोकने वाली ताकत पूरी तरह डह चुकी है और इस वक्ष सबसे ज्यादा टेंशन में अगर कोई है तो वो है इस्राइल की प्रधान मंत्री बेनियमिन नितन्याहू क्योंकि यमन से हुए हमले पर इस्राइल का मिसाइल डिफेंस 100% फेल हो गया इस्राइल को बचाने वाला अमेरिका इस हमले को नहीं रोक पाया इससे पहले इस्राइल की तरफ जाने वाले ड्रोन और मिसाइलों को ग्राने वाले तीन अरब देश सॉधी अरब, जौडन और मिस्र भी पूरी तरह फेल हो गये इस्राइल पर यमन की तरफ से हुए मिसाइल हमले के बाद की तस्वीरे देखिए रविवार तड़के साड़े छे बजे इसराइल में साइरन बजने लगे और फिर सड़कों और हाईवे पर ये हाल देखा गया लोग बचने के लिए ऐसे छुप रहे थे तेलवीव से लेकर मोदीन शहर ये 40 किलोमीटर का दाइरा ऐसा था जहां इसराइल के मिसाइल डिफेंस सिस्टम ने इंपक्ट पॉइंट का अंदाजा लगाया इंपक्ट पॉइंट यानि वो जगा जहां मिसाइल गिरने की संभाव ना थी और फिर मिसाइल गिरी कफार डैनियल में ये जगा इसराइल के बैन गुरियन इंटरनाशनल एरपोर्ट से 10 किलो मेटर दूर है यमन के हूती विद्रोहियों का दावा है कि मिसाइल ने 2040 किलो मेटर का सफर 11 मिनट 30 सेकंड में पूरा किया ये एक हाइपरसॉनिक बलिस्टिक मिसाइल थी यानि इसकी रफ्तार थी एक सेकंड में 3 किलो मेटर यमन से लॉंच होने के बाद ये ऐसी ट्रजिक्टरी में इसराइल की तरफ बढ़ी तो लाल सागर के उपर से जाकर अपने टार्गेट तक पहुँची साओी अरब और मिसर भी देकते रहे गए और आखर में जॉर्डन के लावा इसराइल भी इस मिसाइल कुरोकने में नाकाम सावित हुआ अजर्गर रब जी रतित मुल्दीर अर्शव इसराइल इसराइल क्वटर लग्टर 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 लग्णाटेनों अबुकर अखुटीं शिगरो तיל करका करका מתיימן לשטחנו हम כבר היו צריכים לדעת שאנחנו גובים מחיר כבד על כל ניסיון לפגוע בנו מי שזקוק לתסכורת בעניין זה מוזמן לבקר בנמאל חודדה कोल मीशे तो केफ होतानू लोया खमोक मिनाखत जगोएनू इसराइल अम मिसाइल के टुकडे तलाच रहा है लेकिन जो होना था वो हो चुका है वही मिसाइल जिसे वो ट्राक तो कर पाया लेकिन मार नहीं पाया ये इसराइल के लिए बड़ी शर्मिंदगी वाली बात है यमन की मिसाइल के कुछ टुकडे रेलवे स्टेशन के असकिलेटर पर भी मिले थे तब यहाँ कोई नहीं था इसलिए घायल कोई नहीं हुआ लेकिन होता तो क्या होता इसलिए कहा जा रहा है कि इसराइल को अब अपने एर डिफेंस की मरमत करने की जरूरत है क्योंकि वो यमन के हमले में पूरी तरह एक्सपोज हो गया है रिपोर्ट है कि इसराइल ने यमन की बलिस्टिक मिसाइल को रोकने के लिए 20 एर डिफेंस मिसाइल दागी आसमान में धुए की ये सफैद लकीरे इसराइल की नाकामी साबित कर रही है इसराइल के सिक्योरिटी एक्सपर्ट यौसी मैलमिन ने कहा है कि यमन की मिसाइल ने इसराइल के पूरे एर डिफेंस को भेद डाला इस हमले में इसराइल का Arrow Missile Defence System फेल हो गया इस हमले में इसराइल का डेविड सिलिंग सिस्टम फेल हो गया इस हमले में इसराइल का World Famous Iron Dome भी फेल साबित हुआ है इसराइल ने जिस दिवार को अपनी सबसे बड़ी ताकत बनाया जो दिवार उसने अपने आस्मान के चारों तरफ तैयार की थी उसे यमन की एक मिसाल ने चकना चूर कर दिया है यमन का दावा है कि उसने ऐसी जगा को टार्गेट बनाया जिसकी वज़ा से करीब 25 लाक इसराइली लोगों को शेल्टर में फॉरन भागने की जरूरत पड़ी इन्ना थी लामलिया ताटी फी इतार इलमर्छलत खामिसा वजाए तत्वीज लिजहूद अब्ताल इल्गूट सारूखिया इसे कैई मिसाइल हैं जिनने यमन के हूती विद्रोही अपनी परेड में दिखाते रहे हैं इन सबी पर इरान की छाप लगी हुई है इस बात से तो इरान भी इंकाट नहीं करता चाहे वो बलिस्टिक मिसाइल हो प्रोस मिसाइल हो या फिर ट्रोन हूती विद्रोहीं के पास बहुत से ऐसे हत्यार है जो से इरान के जरीए ही मिले हैं यमन के हूती विद्रोहियों को एरान का समर्थन इसराइल का दूसरा बड़ा खौफ है इसराइल का डर इस हमले से और ज्यादा बढ़ गया है इन हत्यारों के साथ यमन के हूती विद्रोहियों की सबसे बड़ी डिमैंड है कि वो इसराइल गाजा पर बंबारी बंद करें जब तक ऐसा नहीं होगा वो इसराइल पर हमले करते रहेगा पश्चिमेशिया की रिपोर्ट्स बताती हैं कि 7 अक्तूबर 2023 के बाद से यमन के उपूती अब तक इसराइल के 80 जहाजों को टार्गेट कर चुके है यमन के हमले ने युद के दायरे को दस गुना बढ़ा दिया है पश्चिमेशिया से अमेरिका की जमीन तक इस हमले की धमक सुनाई दे रही है सबसे बड़े खत्रे की घंटी अब सयुक्त राष्ट में भी लगातार बज रही है So Gaza as the war continues to inflict unspeakable suffering on hundreds of thousands and has extended its destabilizing effects across the broader region These destabilizing effects, Mr. President have also affected Yemen negatively Ansar Allah has continued attacks on vessels in the Red Sea threatening regional stability and international maritime security इसराइल की प्रधान मंत्री बेनियमीन नेतनियाहू की बेचैनी बहुत ज्यादा बढ़ गई है इसराइल में यमन की तरफ से हमलों के बीच नेतनियाहू को अब अपने तेल के कुऊं की चिंता सता रही है क्योंकि यहाँ पर हमला रोकना असान नहीं होगा दर है कि यमन के हूती अब इसराइल के तेल के कुऊं और गैस फील्ड पर हमले की तयारी कर रहे है बूम अद्य सागर में इसराइल के कई तेल और गैस के बंढ़ार है और यहाँ उसके ओल डिक्स पर ड्रोन अटैक किया जा सकता है यही यमन की ड्रोन फोर्स का नया टारगेट बन सकते है इन पर हमलों को रोक पाना इसराइल के लिए आसान नहीं होगा ओल रिक्स पर हमले का मतलब है कि इसराइल के एनरजी इंडिस्ट्री की तबाही भूम अद्दे सागर में इसराइल की तमार, लेवियतन और करीज गैस फील्ड है यहाँ इसराइल हर साल 21 अरप क्यूबिक मीटर गैस का उत्पादन करता है इस गैस फील्ड से मिस्रो जॉर्डन को भी गैस की सप्लाई की जाती है 19 जॉलाई को जब तलवीव में आधी रात 3 बजे हमला हुआ था तब धमाका बहुत बड़ा था किसी को समझ नहीं आया कि आखिर हुआ क्या सड़कों पर लोग बदहवास हालत में नज़र आए इस हमले में एक व्यक्ति की मौत हुई थी जबकि 10 लोग जखमी हुए थे तलवीव में अफरा तफरी मच गई ड्रोन से हुए इस धमाके ने इसराईल को बुरी तरह हिला कर रख दिया लोग सड़कों पर निकल आये सारन बजने लगे आखर इसराईल की राजधानी में दुश्मन का याफा नाम का ड्रोन कैसे घुज गया कैसे इसराईल का सबसे मजबूत किला आग के शोलों से चकना चूर हो गया याफा ड्रोन के बारे में कहा जा रहा है कि ये इरान से मिले ड्रोन की नकल है इसका असली नाम समद 3 है इस ड्रोन के रेंज 2000 किलोमीटर है अब इस ड्रोन का रूप देखिए जिसने इसराइल को चौका दिया ये ड्रोन लाल सागर के उपर से होते हुए स्विज नहर के उपर से गुज़रा और फिर तेलवीव में इस ड्रोन ने अपने टार्गेट पर बड़ा धमाका किया 2000 किलोमीटर की रेंज वाले ड्रोन का मतलब है कि यमन के हूती विद्रोही इसराइल को आसानी से निशाना बना सकते हैं चाहे वो उसके शहरी इलाके हों चाहे वो इसके ऑॉयल रिग्ज हो या फिर इसराइल के बंदरगा इसराइल पर हमास के हमले के 11 महीने पूरे हो चुके हैं घाजा पर इसराइल के आपरेशन के भी 11 महीने पूरे हो गए हैं 11 महीनों की तबाही का दोर ऐसा चला है कि युद का एपिसेंटर अब घाजा से निकल कर इसराइल और लबनान वौर्डर के साथ-साथ-यमन और लाल सागर में पहुँच गया है नेतनियाहू वोती विद्रोहियों को जिस हुदेदा पोर्ट पर हमले की याद दिला रहे हैं उसकी तस्वीरे देख लीजिए 20 जॉलाई को यही वो हमला था जब इसराइल के फाइटर जेट्स ने यमन के तेल डीपो पर बम गिराए थे और फिर लगा कि जैसे पूरा हुदेदा बंदर का जनले लगा यमन को भी पता लग गया है कि हुदी विद्रोहियों के हमले के बाद जस तरह से इसराइल ने अटाक किया है उससे युद घजा के खंडरों से निकल कर अब उसकी जमीन पर पहुच गया है इसमें कोई शक नहीं है कि यमन का गुसा साथवे आस्मान पर है और यमन की पबलिक इस गुसे का इजहार भी कर रही है घजा को लेकर फैले आकरोश में अब यमन सीधा इसराइल के खिलाफ युद शुरू कर चुका है इससे पहले हूती विद्रोयों ने इसराइल पर ड्रोन और क्रूज मिसाल से कैई हमले किये लेकिन 15 सितंबर का हमला ज्यादा खतरनाक है इसमें यमन की बलिस्टिक मिसाल ने इसराइल के एर डिफेंस को चीट डाला है और अब इसराइल महसूस कर रहा है कि उसकी सबसे बड़ी ताकत खत्म होती जा रही है इस्राइल की एर और मिसाल डिफेंस नेटवर्क नाकाम साबित हो रहे हैं खत्रा अब इस्राइल के तेल के कूप पर मंडराने लगा है